हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको whatsapp के टॉप सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं। गाइज आज का ये वीडियो whatsapp trick का एक complete package होने वाला है। यानी गाइज आज के इस वीडियो में आपको उन सभी ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में यूट्यूब पे सबसे ज्यादा सर्च किया जाता है। जैसे कि हम whatsapp पे बिना online आए किसी को भी मैसेज कैसे कर सकते हैं, कैसे हम अपने whatsapp के ऑनलाइन सीन को हाइड कर सकते हैं, कैसे हम किसी के whatsapp नंबर को servilance पे रख सकते हैं जब वो whatsapp पे ऑनलाइन आए तो हमारे पास notification आ जाए, कैसे हम whatsapp के deleted message को पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह का complete package आज के इस video में आपको देने वाला हूं। और गाइज मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आप ये वीडियो पूरा देख लोगे तो दोस्तों आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो गाइज आज का ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Maurya ji technical में, मैं हूं अमित कुमार। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। चलिए फोन के होम स्क्रीन पे चलते हैं। तो दोस्तों हम आ गए फोन के होम स्क्रीन पे। चलिए अब मैं आपको whatsapp trick के बारे में बताता हूं। गाइज हमारा जो पहला ट्रिक है कि आप whatsapp पे बिना online आए किसी से चैट कैसे कर सकते हो, कैसे आप अपने online status को हाइड कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि वो whatsapp पे ऑनलाइन नहीं आना चाहते हैं और whatsapp पे चैट करना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Whatsapp Bubble। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे इसको यूज़ करना है। तो यहाँ पे हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और यहाँ एग्री पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे क्लिक करते जाना है और आपको यहाँ पे परमिशन को अलाउ कर देना है। अब आपको यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों हमारे एप्लीकेशन का सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अब हम इस एप्लीकेशन को बंद कर देते हैं। अब दोस्तों मैं अपने दूसरे whatsapp से इस पे मैसेज करके भी आपको दिखा देता हूं। तो यहाँ पे हम एक मैसेज करते हैं। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो मैसेज आ चुका है और यहाँ पे एक बबल क्रिएट हो चुका है। और गाइज यहाँ पे कोई भी ऑनलाइन सीन नहीं दिख रहा है। यहाँ पे हम इस पे क्लिक करते हैं और गाइज आप यहीं से डायरेक्टली चैट कर सकते हो और जो आपका ऑनलाइन सीन है वो किसी को भी नहीं दिखेगा कि आप whatsapp पे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो। तो दोस्तों काफ़ी कमाल का ये ट्रिक है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप एप्लीकेशन को डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। अब गाइज चलिए मैं आपको दूसरे ट्रिक के बारे में बताता हूँ। गाइज अब आप किसी के भी whatsapp नंबर को servilance पे रख सकते हो। यानी गाइज सामने वाला बंदा जब भी whatsapp पे ऑनलाइन आएगा तो दोस्तों आपके पास ऑटोमेटिक notification आ जाएगा कि सामने वाला बंदा whatsapp पे ऑनलाइन है। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Wastat। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे इसका सेटअप करना है।
अब गाइज आपको यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे परमिशन को अलाउ कर देना है। तो दोस्तों हमारा जो एप्लीकेशन है ये ओपन हो चुका है। और गाइज इसकी खास बात यह है कि ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री है। आपको यहाँ प्लस पे क्लिक करना है और उस बंदे का यहाँ पे नंबर और नाम डाल देना है। अब दोस्तों मैं अपने दूसरे वाले whatsapp का यहाँ पे नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे आपको प्लस इक्यानवे जरूर लगाना है सबसे पहले। तो दोस्तों यहाँ पे हमने नाम और नंबर डाल दिया है और notification को भी इनेबल कर दिया है। अब हम इस एप्लीकेशन को बंद कर देते हैं और हम अपना दूसरा whatsapp ओपन करते हैं। तो गाइज यहाँ पे हमने whatsapp को ओपन कर दिया है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास notification आ चुका है कि ये वाला whatsapp ओपन हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह आप किसी के भी whatsapp को servilance पे रख सकते हो और पता कर सकते हो कि सामने वाला बंदा कब कब whatsapp पे ऑनलाइन आता है। अब गाइस चलिए मैं आपको तीसरे ट्रिक के बारे में बताता हूं कि कैसे आप whatsapp के डिलीटेड मैसेज को पढ़ सकते हो। क्योंकि गाइस काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि सामने वाला बंदा हमारे पास whatsapp पे कोई भी मैसेज भेजता है और उसको डिलीट फॉर एवरीवन कर देता है और गाइस हमें पता नहीं चल पाता है कि सामने वाले बंदे ने हमें क्या मैसेज भेजा था। तो दोस्तों इसको आप बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हो कि सामने वाले बंदे ने आपको क्या मैसेज भेजा था। तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है WAMR। ये काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो हम यहाँ पे इसको ओपन करते हैं। अब आपको यहाँ एक्सेप्ट पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे इस तरह स्क्रॉल करते चला जाना है। अब आपको यहाँ whatsapp पे टिक कर देना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे कुछ परमिशन को अलाउ करना है। तो दोस्तों हमने सारे परमिशन को अलाउ कर दिया है और इसका सेटअप जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको बंद कर देते हैं। अब हम अपने दूसरे whatsapp से इस पे मैसेज करते हैं।
तो दोस्तों अब हम यहाँ पे एक मैसेज करते हैं। तो यहाँ पे हमने मैसेज कर दिया है। अब हम इसको डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने मैसेज को डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया है। अब हम अपने whatsapp को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैसेज है हमारा डिलीट हो चुका है और हमें पता नहीं है कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ आया था। अब आपको अपने एप्लीकेशन में जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑफिस नंबर से हाई लिख के मैसेज आया था। तो दोस्तों इस तरह आप डिलीटेड मैसेज को भी बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हो। और गाइज इसकी खास बात यह है कि अगर आप अपने whatsapp से फोटो को, वीडियो को डिलीट कर दोगे तो दोस्तों आप यहाँ से बहुत ही आसानी से इसको रिकवर भी कर सकते हो। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हो।
अब गाइस चलिए मैं आपको चौथे ट्रिक के बारे में बताता हूं कि कैसे आप whatsapp पे सीक्रेट मैसेज को भेज सकते हो। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आप whatsapp पे जो मैसेज भेज रहे हो सिर्फ सामने वाला बंदा ही उसको पढ़ पाए, तो दोस्तों इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Morse Code. आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है, इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब हम इसको ओपन करते हैं।
दोस्तों ये काफी कमाल का एप्लीकेशन है। गाइस जो भी चीजें आप मैसेज करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे टाइप करना है। जैसे यहाँ पे मैं how are you type कर देता हूं, तो यहाँ पे मैंने how are you type कर दिया है। अब गाइस जो ये हमारा मैसेज है ये यहाँ पे Morse Code में कन्वर्ट हो चुका है। आप यहाँ पे ये डॉट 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 देख सकते हो। अब आपको यहाँ पे इसको कॉपी करना है और आपको अपने WhatsApp में जाना है। WhatsApp में जाने के बाद आपको यहाँ पे पेस्ट करना है और इसको भेज देना है। तो दोस्तों ये जो मैसेज है ये Morse Code में सामने वाले बंदे के पास चला गया है। अब दोस्तों सामने वाले बंदे को भी आपको बताना है कि आपने जो मैसेज भेजा है वो Morse Code में है और उसको Morse Code एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है और इस मैसेज को कॉपी करना है। जब सामने वाला बंदा मैसेज को कॉपी करेगा और इसके बाद एप्लीकेशन में जाएगा। अब दोस्तों यहाँ एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पे मोर्स टू टेक्स्ट हो जाएगा। अब आपको मैसेज को पेस्ट करवा देना है तो जो मैसेज है वो ट्रांसलेट हो जाएगा। तो जो भी मैसेज लिखा रहेगा यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा how are you. तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से सीक्रेट मैसेज को WhatsApp पे भेज सकते हो। अब गाइस चलिए मैं आपको पांचवें ट्रिक के बारे में बताता हूं कि कैसे आप एक फोन में दो WhatsApp को चला सकते हो। दोस्तों काफी सारे लोगों के पास में दो नंबर होता है और एक फोन होता है। तो गाइज वो एक फोन में दो WhatsApp चलाना चाहते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Parallel Space. इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे हमने एप्लीकेशन को ओपन किया है। अब आपको यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे परमिशन को अलाउ कर देना है। अब इसके बाद आपको यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करना है। अब गाइज यहाँ पे काफी सारे ऐप पे ये टिक है, आपको यहाँ पे अनटिक कर देना है और सिर्फ WhatsApp को टिक रखना है। अब आपको यहाँ पे ऐड टू Parallel Space पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो WhatsApp है वो क्लोन हो चुका है। अब आप यहाँ पे WhatsApp पे क्लिक करके अपना दूसरा नंबर यहाँ पे रजिस्टर्ड करके WhatsApp को चला सकते हो। आपको यहाँ ग्रांट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे अलाउ कर देना है। तो दोस्तों हमारा जो दूसरा WhatsApp है यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब आप यहाँ एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके अपना दूसरा नंबर यहाँ पे रजिस्टर्ड करके एक फोन में दो WhatsApp को चला सकते हो। तो दोस्तों ये रहा पहला WhatsApp। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये दूसरा WhatsApp है। तो दोस्तों इस तरह आप एक फोन में दो WhatsApp को बहुत ही आसानी से चला सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।